Jyotish Ratan Kendra channel पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शकगणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को बहुत बहुत प्यार भरा नमस्कार। साथियों, आज भी आपके साथ करेंगे चर्चा आपके अपने मनपसंद कार्यक्रम के विषय में, जिसका नाम है dainik rashifal. और dainik rashifal की चर्चा से पहले आपको देंगे पंचांग के विषय में जानकारी, और साथ ही ये भी बताना चाहेंगे कि ये पंचांग और आपका dainik rashifal दोनों दिनांक 16 जुलाई सन 2024 दिन मंगलवार विक्रम संवत 2081 के हैं। हिंदी का महीना आषाढ़ का महीना चल रहा है, पक्ष चल रहा है शुक्ल पक्ष, और तिथि होगी आज दशमी। नक्षत्र रहेगा विशाखा, योग होगा साध्य, करण होगा तैतिल, राशि होगी तुला। राहु काल की समय अवधि आज शाम तीन बजकर तिरपन मिनट से लेकर के शाम पाँच बजकर छत्तीस मिनट तक रहेगी, और अभिजीत मुहूर्त की जो शुभ समय अवधि है वह प्रातः ग्यारह बजकर उनसठ मिनट से लेकर के दोपहर बारह बजकर चौवन मिनट तक रहने वाली है। प्रिय साथियों, इसके अतिरिक्त सूर्य देवता आज कर्क राशि में करेंगे प्रवेश अपनी मित्र राशि में प्रातः ग्यारह बजकर उन्नीस मिनट पर, और आज से ही निर्याण दक्षिणायन प्रारंभ हो रहा है। चंद्रमा आज शाम सात बजकर बावन मिनट पर अपनी सम राशि तुला से निकल करके अपनी नीच राशि वृश्चिक में करेंगे प्रवेश। तो ये थी जानकारी पंचांग के विषय में। अब आगे आपके साथ करेंगे चर्चा आपके अपने dainik rashifal को लेकर के, जो कि पूर्ण रूप से ग्रह गोचर की जो वर्तमान स्थिति है उसी पर यह आधारित है। आरंभ करेंगे मेष राशि से और जानेंगे मेष राशि से लेकर के मीन राशि तक कि आज आप सभी राशियों के जो हमारे मित्र हैं, जातक हैं, उनका 16 जुलाई 2024 दिन मंगलवार कैसा जाने वाला है। तो प्रिय साथियों, आरंभ कर रहे हैं मेष राशि से, यानी कि जिनका एरीज साइन है। साथियों, मैं बताना चाहता हूं कि आज के दिन वैवाहिक सुख आपके लिए बराबर प्राप्त होंगे। आपको वैवाहिक सुखों का आनंद आपके आज आप लेने वाले हैं। इसके अतिरिक्त आपके अपने कार्य क्षेत्र में भी कुछ अच्छी उपलब्धियां आप हासिल कर सकते हैं। ये आपका जो पराक्रम है वो तो अपना रंग दिखाएगा ही, अपनी मेहनत के द्वारा तो आप आगे बढ़ ही रहे हैं सफलता की ओर, लेकिन ग्रहों का भी आज के दिन आपको पूरा सपोर्ट है। उसी के वजह से आपको अपने कार्य क्षेत्र से संबंधित बहुत ही अच्छे और सुखद परिणामों की प्राप्ति के योग बन रहे हैं।
इनकम को लेकर के इनकम आपको होगी, लेकिन सामान्य रूप से ही इनकम होगी। दूर दराज की यात्राएं अगर करनी पड़ जाती हैं या कोई ऐसी प्लानिंग है तो ये यात्रा आपके लिए एक तरीके से कह सकते हैं कि लाभकारी रहेगी। प्रिय साथियों, दूसरी ओर मैं आपसे बताना चाहता हूं कि अगर आप चाहते हैं कि आपका भाग्य भी आपका साथ दे, परमानेंट दे, तो उसके लिए आप उपाय जरूर करें। उपाय जो हम आपको बता रहे हैं वो आप उपाय करें तो आपका भाग्य भी प्रबल होगा। जहां तक स्टूडेंट्स का प्रश्न है, स्टूडेंट्स भी अपने पढ़ाई को लेकर के काफ़ी अच्छे परिणामों की प्राप्ति के कर पाएंगे। तो आज के दिन आप क्या करें, उपाय उपाय आपको करना है कि अपने माथे पर केसर का तिलक या हल्दी का तिलक लगा करके ही आप घर से निकलेंगे तो आपके कार्य बनेंगे और भाग्य भी आपका साथ देगा। आगे बात करेंगे वृषभ राशि के जो हमारे जातक हैं, जिनका कि टॉरस साइन है। तो साथियों, आपसे बताना चाहेंगे कि आप वृषभ राशि के भी जो हमारे मित्र हैं, आपके जीवन में भी वैवाहिक सुखों की किसी प्रकार से कोई कमी नहीं रहेगी। वैवाहिक सुखों का आप भरपूर आनंद ले रहे हैं और लेते रहेंगे अभी आज के दिन। जहां तक आपके कार्य क्षेत्र का सवाल है, वहां पर आपको अपने कार्य से संबंधित जो परिणाम जिस हिसाब से आप वर्क कर रहे हैं या काम करेंगे, उस हिसाब से जो जल्दी से जल्दी परिणामों की प्राप्ति होनी चाहिए थी या समय पर होनी चाहिए थी, उनमें कहीं ना कहीं आप महसूस करेंगे कि डिले हो रहा है। यानी कि जो भी रिजल्ट्स आपको आएंगे या तो बहुत स्लो स्पीड से मिलेंगे या देर से मिलेंगे, डिले होगा उनमें। बाकी आपके कार्य क्षेत्र में जो आपके कार्य हैं वो भी धीमी गति से पूरे होते रहेंगे। मैं आपसे बताना चाहता हूं कि आप जो वृषभ राशि के जातक हैं, आप स्टूडेंट्स की बात कर रहा हूं विशेष रूप से, यूं तो आप अपने ज्ञान का पूरा लाभ लेंगे, ज्ञान का पूरा उपयोग करते हुए अपने कोशिश जो आपकी रहेगी कि अच्छे परिणामों की प्राप्ति हो तो होगी, लेकिन उसमें क्योंकि केतु के कारण थोड़ा सा पाप प्रभाव होने के कारण रिजल्ट्स आपके कहीं ना कहीं प्रभावित होते हुए लग रहे हैं, तो उसके लिए मैं आपको जो उपाय दूंगा वो आप करें, इनकम आपकी बराबर बनी रहेगी। और साथियों, दूर दराज की यात्राएं भी अगर करेंगे तो उनसे भी आपको लाभ मिलेगा। छोटे भाई बहनों का भी सहयोग और प्यार आपको बराबर प्राप्त होगा। उपाय आज के दिन आप करें, गणपति जी की पूजा करें। अगर आप गणपति जी की पूजा करेंगे तो आपको बहुत अच्छे और सुंदर परिणामों की प्राप्ति अपने पढ़ाई को लेकर के होने वाली है। आगे बात करते हैं मिथुन राशि के जो हमारे मित्र हैं, जिनका कि जेमिनी साइन बनता है। तो जेमिनी साइन के जो हमारे जातक हैं, मिथुन राशि के जो हमारे जातक हैं, उनके लिए भी मैं बताना चाहता हूं कि प्रिय साथियों, यूं तो आपके जो शत्रु हैं, विरोधी हैं, वो पूरी तरह से शांत रहेंगे और आपका कोई नुकसान नहीं कर पाएंगे।
और इसके अतिरिक्त आपके जो घर के बड़े बुजुर्ग हैं वो भी आपसे एक तरीके से प्रसन्न ही रहेंगे, आपके कार्यों से और आपके व्यवहार से। व्यवहार के कारण तो आपके घर परिवार के सदस्यों के साथ भी बड़े कॉर्डियल रिलेशन रहेंगे, बहुत अच्छे रिलेशन रहने वाले हैं। जहाँ तक स्टूडेंट्स का सवाल है, स्टूडेंट्स भी अपनी पढ़ाई अच्छे ढंग से करेंगे। घर परिवार के जो लोग हैं उनका भी सहयोग आप प्राप्त कर रहे हैं हर तरीके से। जहाँ तक कार्य क्षेत्र का प्रश्न है, तो अगर आपकी कार्य क्षेत्र की बात करें तो कार्य क्षेत्र में आपको अपनी मेहनत से ही अच्छे परिणामों की प्राप्ति हो सकती है और अपने भाग्य का भी सहयोग आपको तभी मिलेगा जब आप खुद मेहनत करेंगे और मेहनत करने के लिए आपके ग्रह आपको सपोर्ट भी कर रहे हैं। ऐसी बात भी नहीं है कि हम आपसे मेहनत करने के लिए कहें और आपका दिल ही ना करें मेहनत करने की, ऐसी यहाँ पर कोई स्थिति नहीं है। आप अपने मेहनत भी करेंगे क्योंकि ग्रह आपको इस बात के लिए सपोर्ट कर रहे हैं पीछे से। और जब मेहनत करेंगे तो आप अपने कार्य क्षेत्र में भी अच्छे परिणाम प्राप्त कर लेंगे मेहनत के द्वारा और अपने भाग्य को भी प्रबल कर सकते हैं। जहाँ तक आपको उपाय बताने का प्रश्न है तो मैं बताना चाहूँगा कि देखिए, उपाय तो मैं ज़रूर बताऊँगा, लेकिन ऐसा है कि आपकी इनकम के विषय में भी बता दें। आप अपनी इनकम आपके लिए होती रहेगी और सेविंग्स भी आपकी अपनी प्लानिंग के अनुसार सक्सेसफुली जहाँ चाहेंगे और जैसे चाहेंगे कर पाएंगे। प्रिय साथियों, आज के दिन मैं आपसे बताना चाहता हूं कि अगर आप जो उपाय करें, कौन से उपाय करें तो अपना और अच्छा पराक्रम रहे आपका, तो सूर्य देव को जल प्रातःकाल स्नान आदि से निवृत्त होकर के जरूर दें और हनुमान जी की पूजा करना आपके लिए सर्वश्रेष्ठ उपाय आज के दिन रहेगा। हनुमान जी के मंदिर में जाएं और संध्या के समय जाएं और वहां जाकर के आप चमेली के तेल का या सरसों के तेल का दीपक जला करके वहीं बैठ करके हनुमान चालीसा, बजरंग बाण, हनुमान अष्टक, हनुमान जी की आरती ये सब करें और साथ ही मिष्ठान का भोग लगाएं प्रभु को और वो वितरण करें उसका प्रसाद का। ऐसा करने से आपके कार्य क्षेत्र में भी आपको अच्छे परिणामों की प्राप्ति होगी, भाग्य भी आपका साथ देगा। आगे बात करते हैं कर्क राशि के जो हमारे मित्र हैं जिनका कि कैंसर साइन बनता है। प्रिय साथियों, काफ़ी रोमांटिक मूड में भी हैं आज के दिन, आप काफ़ी रोमांटिक मूड में रहेंगे और ऐसा बात भी नहीं है कि बस रोमांस रोमांस आपके दिल पर रहेगा, नहीं। कार्य करने के समय पर जो आपको कार्य करने हैं, जो आपकी जिम्मेदारियां हैं, वहां पर आप अपने कार्यों को पूरा करेंगे, जिम्मेदारियां भी पूरी निभाएंगे। साथ ही आप इसके अतिरिक्त जो आपकी अपनी प्राइवेट लाइफ है उसमें आप अपने वैवाहिक जीवन का भी भरपूर सुख और आनंद लेंगे। प्रिय साथियों, जहां तक आपके घर परिवार के सदस्यों के साथ संबंधों का प्रश्न है तो ये सामान्य से मध्यम रहेंगे। बीच बीच में कुछ थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, उतार चढ़ाव आ सकते हैं, तो उसके लिए आप सूर्यदेव को जल अवश्य दें उपाय के तौर पर प्रातःकाल स्नान आदि से निवृत्त होकर के।
दूसरा, जो स्टूडेंट्स हैं, स्टूडेंट्स भी कर्क राशि के अच्छा रिजल्ट्स प्राप्त कर पा रहे हैं, जो सामान्य एजुकेशन ले रहे हैं। जहाँ तक आपके घर के बड़े बुजुर्गों का सवाल है, उनको कोशिश यही रखिएगा कि किसी बात से आपके या किसी कार्य से वो नाराज़ ना हो, उनका प्यार, स्नेह और आशीर्वाद आप पर बना रहे, ऐसी ही कोशिश आपको रखनी चाहिए। और प्रातःकाल उठ करके उनके पाँव छू करके उनका आशीर्वाद जरूर लें और उनका किसी भी तरीके से निरादर नहीं होना चाहिए, ये बात आपके दिमाग में जरूर होनी चाहिए। जहाँ तक आपके पराक्रम का प्रश्न है, पराक्रम तो आपका प्रभावित होता दिख रहा है साथियों, तो पराक्रम को अच्छा और दुरुस्त रखने के लिए आज के दिन आप प्रातःकाल स्नान से फ्री होकर के ओम केम केतवे नमः इस मंत्र का जाप करें और दूसरा माँ दुर्गा सप्तशती जी का भी पाठ अवश्य करेंगे तो भाग्य भी आपको सपोर्ट करेगा। आगे बात करते हैं सिंह राशि के जो हमारे जातक हैं, जिनका कि लियो साइन बनता है। तो प्रिय साथियों, आज के दिन आपका जो वैवाहिक जीवन है वो थोड़ा सा सुख और दुख दोनों उसमें, यानी कि मिला जुला परिणाम वैवाहिक जीवन में आपको प्राप्त होने की संभावना बन रही है। थोड़ी बहुत कष्ट रहेंगे वैवाहिक जीवन में, थोड़ी बहुत अच्छे सुखों की भी प्राप्ति होगी, मिला जुला समय रहेगा आपके अपने जीवन साथी के साथ। दूसरी ओर सुख साधनों का आप आनंद ले रहे हैं, सुख सुविधाओं का पूरा आनंद लेंगे आज के दिन। लेकिन जो स्टूडेंट्स हैं वो ऐसा क्या करें कि ताकि उनको भी अपनी पढ़ाई को लेकर के अच्छे परिणामों की प्राप्ति हो, तो जो उपाय हम आपको देंगे वो उपाय आप अवश्य करें। उसके अतिरिक्त घर परिवार के सदस्यों के साथ भी आपके संबंध अच्छे बने रहें तो उसके लिए भी उपाय देंगे। अगर आपने उपाय किया तो संबंध अच्छे ही रहेंगे, अन्यथा कुछ थोड़ी बहुत टेंशन आपके और परिवार के सदस्यों के बीच हो सकती है। आपके विरोधी और शत्रु आपके पूरी तरह से शांत रहेंगे। दूर दराज की यात्रा करने से आपको सुखद रहेगी ये यात्रा, लाभ की प्राप्ति होगी, थोड़ा धन का खर्च अवश्य होगा। जहाँ तक इनकम का प्रश्न है तो इनकम आपको होगी, लेकिन जैसा मैंने कहा कि खर्च भी आपके बराबर होंगे। साथियों, जहाँ तक भाग्य का प्रश्न है तो भाग्य का सपोर्ट तो आपको मिलेगा, लेकिन उपाय आप ऐसे कौन से करें कि ताकि स्टूडेंट्स को भी अपने अच्छे परिणामों की प्राप्ति वो कर सकें। और दूसरा कि जहाँ पर घर परिवार के सदस्यों के साथ कुछ आपस में कुछ तनाव दिख रहा है वो भी ना हो, तो उसके लिए उपाय आपके लिए बनता है कि आप आज के दिन एक तो हनुमान जी की पूजा जरूर करें और दूसरा उपाय आपको ये बनता है कि धार्मिक स्थल में जाएं और कुछ धार्मिक पुस्तकें वहां ले जा करके दान करके जरूर आएं। ये कार्य आप जरूर करें। आगे बात करेंगे कन्या राशि के जो हमारे जातक हैं उनके लिए, यानी कि जिनका विर्गो साइन है। तो विर्गो साइन के जो हमारे जातक हैं उनसे बताना चाहेंगे कि आपका वैवाहिक जीवन सुखद रहे, उसमें किसी प्रकार की कमी, तनाव या कुछ कठिनाइयाँ, परेशानियाँ ना चलें वैवाहिक जीवन में, उसके लिए उपाय हम जरूर देंगे। क्योंकि यहाँ पर हम देख पा रहे हैं कन्या राशि के जातकों के लिए कि वैवाहिक जीवन में थोड़ा सा परेशानी ऊपर नीचे हो रही है।
तो उसके लिए आप परेशान ना हो, उपाय देंगे। जहाँ तक स्टूडेंट्स का सवाल है साथियों, स्टूडेंट्स का ये है कि अगर आप मेहनत करेंगे तो बहुत अच्छे परिणाम ले आएंगे, अगर आप लापरवाही करेंगे तो आपके परिणाम एकदम नीचे भी जाएंगे। दोनों में से कोई भी एक बात जो आपको अच्छा लगती है उसी के हिसाब से आप काम करें। हमने दोनों बातें आपको बता दी हैं कि अगर मेहनत करेंगे तो अच्छे परिणाम प्राप्त करेंगे, नहीं करेंगे तो परिणाम आपके प्रभावित होते ही दिखेंगे आपको। जहाँ तक स्वास्थ्य का प्रश्न है तो स्वास्थ्य आपका नरम गरम रहेगा, सामान्य, कभी थोड़ा उसमें कुछ कमी आ गई, कभी थोड़ा सामान्य, ऐसा ही रहेगा, मिला जुला स्वभाव रहेगा आपका, मतलब उन्नीस इक्कीस चलता रहेगा। जहाँ तक आपके वर्क प्लेस का सवाल है, वर्क प्लेस में आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, आपको बहुत अपनी मनपसंद जिम्मेदारियां मिलेंगी और उनको आप अपने एक तरीके से पूरे दिल से और अपनी मेहनत से और अपने एफर्ट से उनको पूरा करेंगे और पूरा करने के बाद आपको एक अच्छा अनुभूति होगी, खुशी की, कि मैंने ऐसे कार्यों को पूरा किया है जो आसानी से पूरे होने वाले नहीं थे। ऐसे कार्यों को भी आप पूरा करेंगे और अपनी जिम्मेदारी का जो निर्वाह है वो बखू-, बखूबी निभाएंगे, जो भी जिम्मेदारी आपको मिल रही है। प्रिय साथियों, इनकम भी आपके लिए बराबर रहेगी। मित्रों का सहयोग आज के दिन आपको भी मिल रहा है पूरा, किसी प्रकार की कोई कमी नहीं है। जो हायर स्टडीज़ करने वाले स्टूडेंट्स हैं उनको भी मेहनत के द्वारा ही परिणामों की प्राप्ति के योग बन रहे हैं। अधिक मेहनत करेंगे तो जाके सामान्य से मध्यम परिणाम आप लोग प्राप्त कर पाएंगे। जहाँ तक आपकी, अ, एनर्जी लेवल का प्रश्न है, मेहनत का प्रश्न है, तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी आपकी ओर से रहने वाली नहीं है। तो साथियों, उपाय दो ही बनते हैं। एक तो आज के दिन आप क्या करें, एक तो लाल चंदन का टीका जरूर लगाएं अपने माथे पर प्रातःकाल, जब आप नहा करके फ्रेश होकर के अपने घर से निकलते हैं तो लाल चंदन का टीका जरूर लगाएं। और एक लाल चंदन एक चुटकी नहाने वाले, स्नान करने वाले जल में भी याद करके जरूर मिला करके तब उससे आप स्नान करेंगे तो भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। साथियों, आगे बात करेंगे जो हमारे तुला राशि के मित्र हैं, जिनका कि लिब्रा साइन। तो लिब्रा साइन के जो हमारे जातक हैं उनको मैं बताना चाहता हूं कि आपके वैवाहिक संबंध, वैवाहिक सुख बराबर आपको मिलते रहेंगे, उसमें किसी प्रकार की किसी कोई भी संभावना नहीं है ऐसी कि जिसमें आपको परेशानी हो। बस परेशानी जो है वो एक ही दिखती है कि आपका जो जीवन साथी है बस उसके स्वास्थ्य का जरूर ध्यान रखिएगा, उसको इग्नोर ना करें। हो सकता है कि उनको कुछ हेल्थ से रिलेटेड आपके लाइफ पार्टनर को कोई समस्या बन सकती है, तो इसका जरूर ध्यान रखिएगा। जहाँ तक आपके विरोधी हैं, शत्रु हैं, वो शांत रहेंगे, उनको, उनकी ओर से आपको किसी कोई विशेष परेशानी हो ऐसा कोई योग नहीं है। जहाँ तक आपका कार्य क्षेत्र की बात है, तुला राशि के जातकों का, आप अपने कार्य क्षेत्र में भी बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे आज के दिन भी, और अच्छे रिजल्ट्स भी आपको प्राप्त होंगे। साथियों, मैं आपसे इतना भी बताना चाहता हूँ कि देखिए, बहुत सुंदर राजयोग का भी निर्माण हो रहा है आपके करियर हाउस में, तो कोई आश्चर्य की बात नहीं होगी कि आपको कोई इन दिनों कोई अच्छी पदोन्नति या उन्नति के भी अवसर आपको प्राप्त हो सकते हैं, जहां पर आप कार्य कर रहे हैं वहां से भी और कहीं दूर दराज से भी, तो आप उनका लाभ जरूर लें। सुख सुविधाओं का भी भरपूर लाभ आज के दिन आप लेंगे। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, वो भी जो सामान्य एजुकेशन ले रहे हैं, उनकी पढ़ाई से संबंधित जो परिणाम है, जो उन जो एक्सपेक्ट वो करेंगे, जितना जैसे रिजल्ट्स की वो अपेक्षा करेंगे, उससे थोड़ा डाउनवर्ड रहेगा रिजल्ट जो है, डाउन रहेंगे, उतने नहीं आएंगे, यानी कि अगर मध्यम आने चाहिए थे तो सामान्य आएंगे। ऐसी स्थिति रहने वाली है। कहीं ना कहीं रिजल्ट्स आपके प्रभावित होते हुए लग रहे हैं। जहाँ तक आपकी इनकम का प्रश्न है तो इनकम भी थोड़ी सामान्य या उससे नीचे की मात्रा में ही होती नजर आ रही है। लेकिन अगर आप सूर्यदेव को आज जल देते हैं प्रातःकाल उठ करके, तो आपकी जो इनकम में रुकावट है या बाधा है या कमी है वो दूर होगी। और साथियों, दूसरा उपाय मैं आपको बताना चाहता हूं कि एक आप काले कुत्ते को नियम से, नियम से कह रहे हैं, आपके लिए बहुत आवश्यक है जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए, तुला राशि के नियम से एक मीठी रोटी किसी काले रंग के कुत्ते को उस पर सरसों का तेल लगा करके खिलाइए, आपके रिजल्ट्स आपके अनुसार आएंगे और अच्छे सफलता प्राप्त करेंगे आप अपनी एजुकेशन से संबंधित, और इनकम में भी वृद्धि होगी। आगे बात करते हैं वृश्चिक राशि के जो हमारे जातक हैं जिनका स्कॉर्पियो साइन है। प्रिय साथियों, यूं तो आप आज के दिन भी अपने ज्ञान के कारण अपना एक पूरा प्रभाव सभी के ऊपर बना के रखेंगे। ज्ञान की कमी आपके पास नहीं है, ज्ञान का पूरा भंडार रहेगा आपके पास, जो भी आप काम करते हैं जहाँ से भी संबंधित हैं, और एक जनरल नॉलेज भी होती है जीके, वो भी आपकी बहुत अच्छी रहेगी। और आप ऐसी इस अपने इस ज्ञान के आधार पर ही अपना सभी पर, जैसा मैंने कहा कि प्रभाव बना करके रखेंगे। अपना जो कार्य क्षेत्र है आपका, तो कार्य क्षेत्र में रिजल्ट्स तो आपको जरूर मिलेंगे, लेकिन उनके लिए थोड़ा सा आपको परिश्रम अधिक करना पड़ेगा। और परिश्रम में भी आपके कुछ समस्या दिख रही है, जितना परिश्रम आपके द्वारा होना चाहिए उसमें भी कमी रहेगी। तो साथियों, उसके लिए उपाय क्या किए जाएं वो तो मैं ज़रूर बताऊंगा। और यहाँ पर स्टूडेंट्स भी जो हैं उनको भी अपनी पढ़ाई से संबंधित थोड़ी समस्याएं रह सकती हैं या रिजल्ट्स प्रभावित होते दिख रहे हैं, या ये भी हो सकता है कि आपका पढ़ाई से दिल हटे, पढ़ाई में दिल ना लगे। वैवाहिक संबंधों की बात करें, वैसे वैवाहिक संबंधों में को लेकर के किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं है, बस थोड़ा बहुत आपके जीवन साथी के स्वास्थ्य में कमी के संकेत जरूर हैं, अगर आप ध्यान रखेंगे तो अच्छा रहेगा। आपकी अप, अपनी जो सेहत है उसका भी थोड़ा ध्यान रखिएगा, और एक थोड़ा अपने जीवन साथी के साथ कोशिश यही रखिए कि किसी भी प्रकार से कोई हीटेड आर्गूमेंट ना हो। हो अगर ऐसा कुछ होता है तो वो तनाव में जा सकते हैं, बीपी उनका बढ़ सकता है, ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है और उनका स्वास्थ्य भी प्रभावित हो सकता है। तो आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि एग्रेसिव नहीं होना है, हीटेड आर्गूमेंट नहीं करने अपने जीवन साथी के साथ, अगर आप चाहते हैं कि सुख शांति घर में बनी रहे।
प्रिय साथियों, उपाय आप क्या करें आज के दिन? तो उपाय आपके लिए बनता है कि एक तो आप ओम ऐंग ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे इस मंत्र की एक माला या तीन माला करें, स्टूडेंट्स भी करें। अगर आप ये मंत्र नहीं कर सकते हैं या करने में आपको समस्या है या उच्चारण आप संस्कृत में नहीं कर सकते, तो फिर उसके लिए हम आपको बता रहे हैं कि फिर आप राहु स्तोत्रम का पाठ करें या माँ दुर्गा जी की पूजा करें, दुर्गा चालीसा कर लें। अगर आप कुछ भी नहीं कर सकते तो माँ दुर्गा चालीसा का पाठ करें और अंत में माँ दुर्गा जी की आरती करें। इतना तो कर ही लें कम से कम। और जो स्टूडेंट्स हैं वो माँ सरस्वती जी की पूजा भी अवश्य करें इसके साथ साथ माँ दुर्गा जी के। तो आपके काफ़ी जो कमियां हैं, जो नेगेटिव चीज़ें हैं, रिजल्ट्स हैं, उनमें कमी आएगी या वो दूर होंगे। आगे बात करेंगे धनु राशि के जो हमारे मित्र हैं जिनका कि सेजिटेरियस साइन बनता है। तो आप धनु राशि के जो जातक हैं प्रिय साथियों, आपको बताना चाहेंगे कि देखिए आपकी जो पढ़ाई है वो जो अभी तक जिस स्तर पर चल रही थी, जो हम कह रहे थे कि बहुत अच्छे रिजल्ट्स आप निकालने वाले हैं या निकाल रहे हैं या निकालेंगे, उनमें अब कहीं ना कहीं कमी के संकेत भी मिलने शुरू हो गए हैं। तो कोशिश जहाँ तक इस बात की अगर है आपकी ओर से कि मुझे कैसे भी हो अपने रिजल्ट्स मेंटेन रखने हैं, उसके लिए चाहे मुझे कितना भी मेहनत क्यों ना करना पड़े, तब तो आपकी नैया पार जरूर होगी, फिर तो कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि गुरु बृहस्पति की भी शुभता प्राप्त हो रही है। तो अगर आप अच्छी मेहनत करेंगे, पूरा कंसंट्रेशन के साथ, पूरा फोकस रहेगा आपका पढ़ाई पे, तो फिर आपको अच्छे रिजल्ट लाने से कोई नहीं रोक सकता। जहाँ तक इस बात का प्रश्न है कि भाई हायर स्टडीज़ करने वाले स्टूडेंट्स, तो उनके लिए मध्यम परिणाम या मध्यम से थोड़ा सा एबव रिजल्ट्स आने की यहाँ पर संभावना बनी हुई है। पराक्रम में कमी अवश्य महसूस करेंगे, मेहनत जितनी होनी चाहिए उसमें आज के दिन भी मेहनत आप में कमी रहेगी, और मेहनत में कमी अगर आपकी रही तो आपका भाग्य भी कमज़ोर उसी मात्रा में ही रहेगा, उसी अनुपात में रहेगा। तो जितनी मेहनत उतना ही भाग्य प्रबल, ये आपके ग्रह इस, इस तरीके का संकेत दे रहे हैं। जहाँ तक छोटे भाई बहनों का प्यार का और सहयोग का प्रश्न है तो उसमें भी कुछ ना कुछ कमी के संकेत हैं। और अगर आप छोटी दूरी की यात्राएं करते हैं आज के दिन प्रिय साथियों, तो ये भी कहीं ना कहीं आपके एक तरीके से थोड़ा बहुत समस्याएं इस यात्रा से आपको मिल सकती हैं। जहाँ तक इनकम का प्रश्न है तो इनकम आज के दिन आपको अच्छी रहने वाली है, लेकिन अगर आप कहीं अपने पैसे की इन्वेस्टमेंट या सेविंग करना चाहते हैं तो किसी एक्सपर्ट की राय लेकर के ही करें, अगर चाहते हैं कि अच्छा उनके रिटर्न आपको मिल सके। प्रिय साथियों, वैवाहिक जीवन की बात करें तो वैवाहिक जीवन भी आपका सुखद है, कोई कमी नहीं है। बस बीच बीच में हो सकता है कि आपके जीवन साथी को स्वास्थ्य से रिलेटेड समस्या पैदा हो, तो आपको पहले से ही ऐसी चीज़ों का ध्यान रखना है कि ताकि आपको किसी चीज़ की मतलब अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य को लेकर के किसी बात को लेकर के प्रॉब्लम ना हो, इस बात का ध्यान आप अवश्य रखें। स्वास्थ्य आपका बहुत उत्तम रहेगा, अपना स्वास्थ्य धनु राशि के जातकों का आज के दिन। उपाय आपको करना है कि ताकि आप अपने कार्य क्षेत्र में भी बेटर परफॉर्म कर सकें, बेटर रिजल्ट्स प्राप्त कर सकें। उसके लिए आपको गणपति जी की पूजा करना सर्वश्रेष्ठ उपाय रहेगा। और गणपति जी की पूजा करने में आप गणपति जी के मंत्रों का उच्चारण कर सकते हैं या फिर आप गणेश चालीसा का पाठ कर सकते हैं। अंत में आरती करें। और प्रिय साथियों, इसी के साथ साथ दूसरा उपाय भी मैं देता हूं कि एक, अगर आप भाग्य को थोड़ा अपना और मजबूत करना चाहते हैं तो सूर्यदेव को भी जल प्रातःकाल स्नान आदि से निवृत्त होकर के जरूर दें। आगे बात करेंगे जो मकर राशि के जातक हैं, जिनका कि कैप्रिकॉर्न साइन बन रहा है। प्रिय साथियों, वैवाहिक सुखों का आनंद आप आज भी लेंगे। वैवाहिक सुख आपके बने हुए हैं, उसमें किसी प्रकार की कोई कमी नहीं है। लेकिन जहाँ तक जो स्टूडेंट्स हैं, अगर मैं उनकी बात करता हूँ तो जो स्टूडेंट्स हैं सामान्य एजुकेशन जो ले रहे हैं, तो चाहे सामान्य एजुकेशन लेने वाले स्टूडेंट्स हैं या फिर वो हायर स्टडीज़ करने वाले हैं, आपके कहीं ना कहीं रिजल्ट्स में कमी के संकेत मिल रहे हैं पढ़ाई से संबंधित। दूसरा, यूँ तो आपका जो पराक्रम है अच्छा बना रहेगा, मेहनत करके ही आगे बढ़ना पसंद करेंगे और मेहनत करेंगे, किसी प्रकार का कोई आलस नहीं रहेगा। लेकिन घर परिवार के जो सदस्य हैं उनके साथ जो संबंध है उनमें थोड़ी कमी रहेगी। उनके साथ कोशिश यही रखें कि किसी भी तरह से आपके और उनके बीच में कोई वाद विवाद या मतभेद ना बने, क्योंकि अगर ऐसा कुछ होता है तो उससे सीधा सीधा नुकसान आपका ही होने वाला है। विरोधी आपके शांत रहेंगे, शत्रु शांत रहेंगे। उपाय आज के दिन आपको क्या करना चाहिए कि ताकि आपको इनमें से कोई भी नेगेटिव रिजल्ट्स ना मिले। तो प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहता हूं कि आज के दिन जो आप उपाय करें, एक तो गुड़ जो है वो गौ माता को जरूर खिलाएं। गुड़ अगर आप गौ माता को खिलाएंगे तो यानी कि रोटी पे भी रख करके खिला सकते हैं गुड़, तो इससे आपके सारे कष्ट दूर होंगे। और दूसरा उपाय आपको करना है, ओम केम केतवे नमः, इस मंत्र की एक माला या तीन माला का जाप, तो आपका भाग्य भी प्रबल होगा और जो हायर स्टडीज़ कर रहे हैं वे भी अच्छे रिजल्ट्स की प्राप्ति कर पाएंगे। आगे बात करेंगे कुंभ राशि के जो जातक हैं उनके विषय में, यानी कि जिनका एक्वेरियस साइन बनता है। साथियों, वैवाहिक जीवन में थोड़ी सी कमी के संकेत बन रहे हैं।
तो वैवाहिक जीवन में कमी ना हो, इसके लिए तो हम आपको उपाय ज़रूर देंगे। जहाँ तक आप अपने स्टूडेंट्स हैं, सामान्य एजुकेशन जो ले रहे हैं या फिर हायर स्टडीज़ कर रहे हैं, सामान्य जो एजुकेशन ले रहे हैं उनको बहुत उत्तम परिणामों की प्राप्ति के योग बन रहे हैं। हायर स्टडीज़ करने वाले स्टूडेंट्स को भी अच्छे परिणामों की प्राप्ति के योग हैं। जहाँ तक इस बात का प्रश्न है कि आपका कार्य क्षेत्र में किस प्रकार के रिजल्ट, कार्य क्षेत्र में तो आपको अपनी एक तरीके से मैं जो देख पा रहा हूँ उसके हिसाब से हम कह सकते हैं कि बहुत अच्छे परिणामों की प्राप्ति होगी और आप अपने परिणामों को देख करके, रिजल्ट्स को देख करके बहुत प्रसन्न और बहुत सेटिस्फाई रहेंगे। और इसमें आपकी पदोन्नति के भी योग हैं, उन्नति के भी योग हैं, आपको कुछ अच्छे उन्नति के अवसर भी प्राप्त हो सकते हैं। तो इसमें अगर होते हैं तो इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है। दूसरी ओर प्रिय साथियों, अपने जो घर परिवार के सदस्य हैं उनके साथ आप ऐसी वाणी का उपयोग ना करें कि जिसके कारण आपके घर परिवार के सदस्यों के साथ किसी भी तरीके का आपका मनमुटाव हो। आप तो सीधे स्वभाव बात कहेंगे जो आपके दिल में है वही जवान पर, लेकिन उस बात का गलत प्रभाव भी पड़ सकता है जिसकी संभावना अधिक है। तो आप इन बातों का जरूर ध्यान रखिए कि भाई आपकी बातों से किसी के दिल को तकलीफ तो नहीं पहुंच रही है। ये भी बात आपको ध्यान रखनी होगी, सोच समझ करके बोलना होगा। और साथियों, थोड़ा सा घर परिवार के जो हेड हैं उनकी भी मान रखना होगा, सम्मान करना होगा और कोई उनका निरादर या अपमान बिल्कुल ना करें, उनका आशीर्वाद लें। यूँ तो आपका जो पराक्रम है <clears throat> तो पराक्रम तो आपका बना हुआ है, अच्छा बना हुआ है, पराक्रम से ही आप आगे बढ़ रहे हैं, आपका एनर्जी लेवल अच्छा रहेगा। बस कहीं ना कहीं मन में थोड़ा बहुत, जिसको कहते हैं एक तो कन्फ्यूज़न या थोड़ी अशांति या थोड़ी निराशा या थोड़ी उदासी उदासी, ये ऐसी कुछ चीज़ें आपके मन को परेशान कर सकती हैं, व्यथित कर सकती हैं, लेकिन इनका कोई सिर पाँव नहीं है। ये ब, ये बात भी आपको क्लियरली बता रहे हैं। तो अगर आप ऐसी बातों को लेकर के परेशान हो रहे हैं या कुछ ओवर थिंकिंग कर रहे हैं तो मैं कहूँगा कि ये सब आप यूजलेस हैं, ये इनका कोई मतलब नहीं है और इनका कोई आपको नुकसान भी नहीं होना। तो ऐसा चीज़ क्यों सोचें या ऐसा चीज़ों के बारे में क्यों अपना सोच कर समय ख़राब करें कि जिनका हमें कोई ना तो बेनिफिट है ना कोई लॉस है। तो हमारा हमारा हमें ऐसी चीज़ों के विषय में सोच विचार करने की कोई आवश्यकता ही नहीं है। तो साथियों, वैवाहिक जीवन भी आपका अच्छा बना रहे, विरोधी आपके शांत रहेंगे, शत्रु शांत रहेंगे, कोर्ट कचहरी से संबंधित मामला अगर कोई है तो उसको निपटा लीजिए, फेवर में आपके रिजल्ट जाता हुआ दिख रहा है। आज के दिन आप कौन से वो उपाय हैं जो आपको करने चाहिए और अपना वैवाहिक जीवन अच्छा करना चाहते हैं और बेहतर बनाना चाहते हैं तो सूर्यदेव को जल जरूर दे दें प्रिय साथियों। और दूसरा उपाय मैं आपको बताना चाहूँगा कि हनुमान जी की जितनी अधिक पूजा करेंगे, हनुमान जी की जितनी अधिक पूजा करेंगे उतने ही आपके वैवाहिक जीवन में सुख शांति भी आएगी।
और आप शनिदेव की भी कृपा आपको मिलेगी, वो भी शांत होंगे, प्रसन्न होंगे। तो आप हनुमान जी की पूजा जरूर करें। जहाँ तक हो सके लाल रंग की मिठाई आज आप हनुमान जी को भोग लगा करके चढ़ा सकते हैं, रेड कलर की, या मंदिर में जाएं, वही हनुमान जी के मंदिर में जा करके वहाँ पर लाल रंग की मिठाई ले जा करके आप चढ़ा सकते हैं और उसका प्रसाद वितरण करें आप सभी में, उसके अच्छे परिणाम आपको प्राप्त जरूर होंगे। आगे बात करते हैं अंत में मीन राशि के जो जातक हैं, जिनका कि पाइसिस साइन है। तो पाइसिस साइन के जो जातक हैं, आपके वैवाहिक जीवन में थोड़ी उथल पुथल या उतार चढ़ाव वाली स्थिति जो बनी हुई है, वो हम आपको लगातार उपाय दे रहे हैं। उन उपायों को आप जरूर करते रहिए अगर आप चाहते हैं कि आपके भी वैवाहिक जीवन में सुख शांति बनी रहे और आप वैवाहिक सुखों का आनंद लेते रहें। इसके अतिरिक्त जो स्टूडेंट्स सामान्य एजुकेशन प्राप्त कर रहे हैं, उनको भी बहुत अच्छे परिणामों की प्राप्ति आज के दिन होगी। और खाली उन्हीं को क्यों होगी, जो हायर स्टडीज़ कर रहे हैं उनको भी बहुत बेहतर परिणाम प्राप्त होंगे अपनी पढ़ाई से संबंधित। इनकम भी आपकी अच्छी रहेगी, आय में किसी प्रकार की कोई कमी नहीं रहेगी, खर्च अधिक रहेंगे। तो खर्च अधिक ना हो उसके लिए उपाय हम आपको दे चुके हैं। अपने अगर आप हमारा रोज सुनते हैं dainik rashifal तो आपको ज्ञात होगा कि हमने क्या उपाय बताए आपके धन का खर्च ना हो अनावश्यक रूप से, तो उसके लिए, लेकिन फिर बता देंगे आपको उपाय, कोई ऐसी बात नहीं है। तो प्रिय साथियों, आपका जो पराक्रम है उसमें भी किसी प्रकार की कमी ना हो और आपके कार्य क्षेत्र में भी किसी प्रकार का कोई निगेटिव रिजल्ट्स आपको ना मिले, इसके लिए हम उपाय आपको दे रहे हैं कि एक तो आप स्नान करने वाले जल में केसर या हल्दी एक चुटकी मिला करके स्नान करें, एक तो आपको काम ये करना है। और दूसरा कार्य आपको करना है, अपने ही घर में बैठ करके कर सकते हैं कि दुर्गा सप्तशती माता का पाठ या चंडी का स्तोत्र का पाठ। अगर आप चंडी का स्तोत्र का भी पाठ करते हैं तो आपके लिए बहुत ही सुंदर उपाय रहेगा, ये अति सुंदर उपाय, सर्वश्रेष्ठ उपाय। तो चंडी का स्तोत्र करें आप, और चंडी का स्तोत्र नहीं है दुर्गा सप्तशती है तो माँ दुर्गा सप्तशती का पाठ कर लें, एक ही बात है। और प्रिय साथियों, आज ही के दिन दिन में प्रातःकाल पीपल के वृक्ष पर जल चढ़ाएं और शाम के समय देसी घी का दीपक जला दें वहां जाकर के पीपल के वृक्ष पे, ये आप कार्य करें। तो प्रिय साथियों, ये था आप सभी बारह राशियों के जो हमारे मित्र हैं, जातक हैं, उनका दैनिक राशिफल। दिनांक 16 जुलाई सन 2024, दिन मंगलवार, विक्रम संवत 2081 का। प्रिय साथियों, अगर आपको ये राशिफल पसंद आया, ये वीडियो पसंद आया तो आप इसको लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अधिक से अधिक मात्रा में अगर आप इस वीडियो को शेयर करते हैं दूसरे लोगों के साथ तो वे भी इस जानकारी का लाभ ले सकेंगे। और यदि आप ऐसा चाहते हैं कि आने वाले दिनों में जो भी वीडियोस हमारे एस्ट्रोलॉजी के टॉपिक पर बनते हैं वो सभी विद नोटिफिकेशंस आप तक पहुँचें और आप उन सभी का लाभ ले सकें, तो उसके लिए फिर आप बेल आइकन ज़रूर दबाएं। तो इसी के साथ अब हम अपने इस कार्यक्रम का समापन करेंगे, अपनी वाणी को विराम देंगे और अपने आप सभी प्रिय दर्शक गणों से लेंगे इजाज़त। तो आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।